खालात आप देख सकते हैं किसने से कूड़ा और गंदिकी को साफ करने का जो बीड़ा है वो वॉलेंटियर्स के साथ साथ खुद अब एम्मेस भी वाइपर लेके साफसाई करने में जुटे हुए हैं अब ही हम सारे वॉलेंटियर्स के हल्प ले रहे हैं शोशल ऑगनाइडेशन के हल्प ले रहे हैं एनसे सारी है उनकी मज़े से जितना पॉसिबल है हम कर रहे हैं पीजे एचन्टीगड में हॉस्पिटल अटेंडिन्ट की हड़ताल के बाद हालात खराब हैं साफ सफाई का जो हालात हैं वो बिगडे हुए हैं और उसके बाद जो रेजिजन्ट डॉक्टर है वो भी स्टाइक पर है और जो बाकी जो टीम है वो यहां पर लगी हुई है इन वॉलेंटियर्स के साथ ये पीजे के अंदर की तस्वीर हैं जो साफ सफाई आप देख रहे हैं यहां पर और उसके बाद और भी आपको आगे ले के चलते हैं कि जिस तरीके से पीजे में जो हालात हैं कि साफ सफाई को लेकर काफी समझ से क्योंकि हास्पिडल जो आटेंडेयंट है वो कही न कहीं स्टाइक पर चले गये हैं पिछले काफी दिनों के कहें कि एक हफ़ते से ज़्यादा होगे स्ट्राइक होते हुए और वोलंटियर्स के साहर या पीजे की सफाई है कई एंजियोज हैं कई वोलंटियर्स हैं जो साफ सफाई का जिम्मा संबाले हुए जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं उसके बाद हम आगे और चलते हैं दोक्टर विपिन कोशल जो पीजे के मेस हैं वोलंटियर्स के साहथ मिलकर खुद साफ सफाई जहां जहां गंदगी है उसको साफ कर रहे हैं अंदर की तस्वीर आप देख रहे हैं पीजे के समय क्योंकि हड़ताल की वजए से जो गंदगी है जो कूड़ा है जो हाईजीन क की बात हम करते हैं वो कहीं अगी काफी बुरी तना परभावित हुई है और पीजे के लिए बड़ी मुश्किल एक चुनोती बन गही है तो अंदर की तस्वीर आप देखे खुद पीजे के मेडिकल सुप्रिडेंटेंट है डॉक्टर विपिन कोशल जो आप तस्वीरों मे का ध्यान है जो हाईजीन की बात है पीजे में पेशन्ट को सिर्फ केरी नहीं उनकी हाईजीन का भी ध्यान काफी इंपॉर्डेंट होता है किसी भी मेडिकल फैसलिटी की बात है तो जो एंजियो आएं उनके साथ साथ आप तस्वीरें देख रहे हैं किस तरह से खुद हैं और चीफ स्पोक्स परसन भी हैं तो कहीं न के खुद अब कमान जो है अड्मिस्ट्रेशन के लोगों को संभालनी पड़ रही है हालात आप देख सकते हैं किसना से कूड़ा और गंदी की को साफ करने का जो बीड़ा है वो वो वोलेंटियर्स के साथ साथ खुद अब ए सफाई का जिम्मा है वो उनके उपर होता रहो प्रभावित होती है और सबसे बड़ा जो सेट पर किस्समें पीजे को लग रहा है वो इसी लग रहा है कि जो साफ सफाई है जो कुड़ा करकट होता है जो वेस्टेज होती है वो कौन उठाएगा यह आप तस्वीरे है अब खुद पीजे प्रशाशन उनके जो एडमिस्टेशन है वो खुद अब उनकी टीम आप देख रहे होंगे यहां पर इस तरह यहां देखिए जो खुद एडमिस्टेशन के लोग है वो यहां पर लगे हुए हैं वोलेंटर्स आ गए हैं और यह अब बात भी करेंगे डॉक्टर वीपिन कोशन हमारे साथ है मेंस हैं डॉक्टर सब आप खुद आप वाइपर लेकर लगे हुए हैं यह अचा नहीं है श्रमदान है हमारा 4000 क्रीब बरकर जो हैं आउट्सोर्ट हास्फिले टेंडर और सैनिटरी के आज साथनों दिने हैं अर्दाल का हमारे रेग फॉंडेशन है और रोट्रक और सार्थी के साथ एनसेस वॉलेंटियर्स क्योंकि यह अर्दाल भी बढ़ी रही है हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि समाधान निकले तो हस्पिटल में जैसे आप जानते हैं कि अभी भी हमारे बाद एक हजार मरीज करीब करीब हैं उनकी सब स नेशनल इचुड़ आप नर्सिंग एजूकेशन है उनके पास भी एनसेस वॉलेंटियर्स हैं तो नाइन की प्रिंसिपल साहिबा से हमने रिक्वेस्ट की थी कि दो तीन गंडे का श्रम दान आज हर साल में करिये तो उन्होंने अपनी हम सह जोग दे रहे हैं हम उनका शु पूशिश कर रहे हैं तो इसमें हम और भी जो अपने हैं उनसे सह जोग लेंगे और जितनी भी साफ महोल है वह हम दे पाएंगे आप मगर देखें हमें जनता का सह जोग मिले अगर वो अगर कोई कुडा निकलता है उसको जस्ट मिन भर गया है उसका बांद दे और हमसे लि से कीजिए की टीम से और जो वालंटियर्स है जिनको मैं सल्यूट करता हूँ खासका मानव रुहानी के इंदर जो दिन रात इपने वालंटियर्स उनके कोई सोस तक आ जाते हैं सैवेंटी टू हंड़र्ड फ्राम एट एम तिल नाइन नाइट और ऐसी सुख फंड़ोशन क काम कर रहे हैं अर्वांस ट्रोमा सेंटर में हैं अबर जैंसी में हैं और जहां और सेवाओं की जुरूरते ही हम जुरूर लें स्ट्राइक को लेकर क्या आप डेटर लगा था लेटर कहा कि लेटर लिख है मिनिस्ट्री को बताया है हम उनको बिलकुल समझाने की कोशिश कर रहे हैं मुद्दा जो है मंत्राले के पास है मंत्राले के साथ निरंतर हम अगर नो वर्क नो पे का यो प्रवाधान है स्प्रिंग ओड़ द्वारा वो उसका पालन हम सक्ति से इस वार करेंगे तो जितनी भी दिन ये काम से आए नहीं है तो वो उनका जो बेजीज है वो नहीं मिलेंगे यह मैंसे बहुत क्लियर है बाकि और जो रास्ते है इसको मस्यकल सुझाने के बहुत सारे हम कर रहे हैं और अपील करते हैं इंबाई बंदू मेहनों को कि काम पी आ जाए पेशन्स से और मीडिया का भी से जोग हमें मिलता रहता है उसके लिए हम खासकर आपकी बहुत धन्यवादी है और जनता में जरूर संदेज बिजवाएं कि अगर आप साल में बहुत जरूरता तो जाएं क्योंकि हमने अलेक्टिव सेवाएं जैसे रूटीन अड्मीशन्स ने केसों के रूटीन सर्जिस सभी क्योंकि देख सकते हैं कि कितना घंद पड़ा हुई है तो बंद की हो हैं ली हमजिंसी ट्रोमा हमारी चाल रही है उसमें हम की क्रीब करीब पॉंसों के करीब तो अमरेंसी ट्रोमा पेशेंट है हमारा तो वो से मैं जैसे जाना सफाई में आपकी टी सब्सक्राइब करें तो हम जितने मारे पार मुरीज हैं उनको सेवा इची तरह दे पाए हैं धन्यवाद तो डॉक्टर वीपिन कोशल मेस हैं और वॉलेंटियर्स के साथ यहाँ पर एक चैलेंज है पीजियाई के लिए जिस तरह से अब देख रहे हैं कि सफाई हैं यह भी एक डॉक्टर नवीन पांड़े हैं यहाँ पर इस समय सफाई हैं पेशेंट और केर की बात करें डॉक्टर हालाद हम देखते हैं कि एमर्जेंसी के वीडियो देख रहे थे कि जिस सबसे काफी कुड़ा करकड़ी होगी देखे हाईजीन एक बहुत इंपॉर्टन होता है किसी मेडिकल बिल्कुल बहुत ज़रूरी होता है इसी हम लिए हम हेल्थ केर वरकर से रिक्वेस्ट कर रहे है कि इमर्जेंसी और क्रिटिकल केर में तो कम से कम वाफिस हैं अभी हम सारे वॉलेंटेर्स के हेल्प ले रहे हैं शोशल ऑग्राइलेशन के हेल्प ले रहे हैं एनसे सारी हैं उनकी मज़े से जितना पॉसिबल है हम कर रहे हैं तो देख सकते हैं डॉक्टर नवीन पांड़ पीजिय का एक वार्ड अगर बात करें यूरोजी सेंटर की बात करें और यहां पर जो आप साफ सफाई की दीखें किस तरह से यहां पर जो डॉक्टर्स एन्सेस खुद अब कमान सवाल है यहां से इसको कहाए है कर दक श्रम्दान के दो दो घंटे का तीन घंटे का और साफ सफाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज है अगर आपको सामने में दुखाऊं के जो बैग होते हैं वो आपको निले और हरा बैग दिख रहा होगा यहां से उठा करें तो यह देखे के इस तरह से आपके साफ सफाई का ज पीजिया के अंदर की हम बात करें के श्रमदान का भियान चलाया गया है ताकि गंदगी ना फैले मरीजों को कोई नुकसान नो है अगर अमर्जनसी वाला एरिया हम बात करें इस समय यह अमर्जनसी का है जो एरिया की बात करें नैरू हॉस्पिलल के अमर्जनसी और वलंट PGI प्रशाशन पूरा जोर लगा रहा है कि जो गंदगी है जो कुड़ा करकट है वो ना फैले मरीजों को हाईजीन मिले परेशान ना हो और मरीज भी यहाँ पर देखिए स्ट्रेचर है लाइन में पूरी अमर्जनसी का एक पाठ है यहाँ पर इसलिए बाकी जो चीजें हैं जिस तरह से मरीज यहाँ पर है उसके आसपास जो भी गंदगा तो उठा के शरम दान को लेके और पेशन्ट यहाँ पर एडमिट होनी चाहिए यह देखिए यह मरीज है इनके आसपास सफाई होनी चाहिए कोई कुड़ा करकट ना हो इसकी जिम्मेदारी भी PGI प्रशाशन पूरा देखे पेशन्ट जो है यहां पर होता है और के आसपास सफाई का ध्यान रखना भी एक जिम्मेवारी बनती है तो स्ट्राइक चलते हुए साथ दिन हो चुके हैं अपनी मांगों को लेकर स्ट्राइक पर हैं पीजे प्रशाशन हो स्केंद्र सरकार का हल जो प्रशाशन मैदान में है उत्रा हुआ है और अब देखना होगा कि कब स्ट्राइक खतम होगी मरीजों को जो बहतर इलाज समय से इलाज वो मिलता रहे और प्लस जो हाईजिन है जो कुड़ा करगट गंदगी है वो भी उनकी सेथ के साथ खिलवार न रहसे के वीडियो जनली सुपजिंटर के साथ उमेश रमा नियूज जेटी चंडिगो भी जड़े टे हैं भी पुचा हो कि धुच्चा कुचा थाइब को थाइब अरप का कि अरपको बसी अर्ड़ कुचा की अर्ड़ा कि अर्ड़ा है कर दोड़ा दो कर दो, कर दो, कर दो यह गिरगे है देवना जाए पीजेई चण्डिकर में स्ट्राइक के चलते जो हलात है क्योंकि एक चैलिंज है पीजेई के लिए साफ सفाई का भी ध्यान रखना जहां पेशन्ट केर इंपॉर्टन्ट है वही साफ सफाई भी पीजेई के लिए बड़ा चैलिज है एमर्जनसी में मैं मौझूद हूँ जहां पर एनेसेस वॉलेंटियस और पिलीजियाई अड्मिनिस्टेशन मरीजों की हेल्थ के साथ साथ उनकी साथ सफ़ाई का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है तो एनेसेस वॉलेंटियस हमने दिखाया एमर्जनसी वार्ड के बाहर हल आज पास जो सफाई होती है वो एक बड़ा चैलेंज है पीज़ाई के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर सुखपाल काउर जी एक बड़ा चैलेंज होता है कि हाईजिन को मेंटेन करना जज एड्मिस्टेशन के साथ मिलके हम सफाई अभयान करेंगे और हमें बहुत अच्छा लग रहा है ते अपना और हम इसको अपना काम मान रहे हैं डॉक्टरस भी इलाज करना लेकिन साफ सफाई भी आज आपको करने हैं साफ सफाई तो सबसे जादा इंपॉर्टेंट है देख भाल पेशिंट की बहुत अच्छे से हो यही हमारा एक मोटो है तो यही सोच के हम आज पूरे पीजिए में सफाई अभयान कर रहे हैं पिराटिक सेंटर में भी हैं यहां भी हैं काडिक सेंटर में भी हम लगे हुए सफाई करने के लिए मरीज भी हैं आपके साफसफाई हो रही हैं जी सर बिल्कुल साफसफाई का पूरा ध्यान रखा जा रहा है पेशिंट की हाईजिन और साफसफाई एक चैलेंज है पीजे के लिए जो इससे में पीजे फेस भी कर रहा है क्योंकि स्ट्राइक है खासकर हॉस्पिटल रेंडि कि ये अमर्जनसी वो वाड है जहां पर अक्सर तस्वीरे मीडिया नहीं अलाओ होता लेकिन हम इसलिए आए हैं कि असली तस्वीर आपके सामने दिखा से क्या कि आकिर हालात क्या है ग्राउंड जिरो पर इस समय पीजे फेसे में जो स्ट्राइक होती है तब हालात कैसे होत होती है और इसी चैलिज में पीजी आई भी लगा हुआ है हालात कब सुदरेंगे स्ट्राइक कब खतम होगी ये बात की बात है लेकिन फिला जो सबसे एहम होती है कि इलाज के सासथ पीजी आई की जो साफ सफाई का ध्यान रखना वो बहुत जरूरी है ताकि मरीजों को इ एक पार्ट है मेडिकल फैसलिटी का के साफ सफाई उसके लिए भी डॉक्टर्स की बात करें वो यहां पर लगे हुए हैं और तस्वीरें हैं अंदर के आपको हम दिखा रहे हैं इस समय और आपको मरीजों से भी हमने कहा कि डॉक्टर्स भी साफ दे रहे हैं जिन डॉक्ट